तो आज हम बात करने जा रहे हैं, आज हम बात करेंगे हमारी इस ऑनलाइन क्लास में एडवांस पेस्ट स्पेशल। जी हाँ, एडवांस पेस्ट स्पेशल हमारा आज का टॉपिक है।
बिल्कुल
एडवांस पेस्ट स्पेशल में हम बातचीत करने जाएंगे किस तरीके से हम पेस्ट स्पेशल और कॉपी पेस्ट में भी कुछ नई चीजें कर सकते हैं। तो Computer स्क्रीन में शेयर कर रहा हूं, आप देखिए और देखिए किस तरीके से हम करते हैं।
ठीक है। हम्म
पहले हम बात करने जा रहे हैं अपने data में इसकी आ, स्किप ब्लैंक।
हम्म।
स्किप ब्लैंक क्या होता है? जैसे हमारे पास काफी सारा data है और उस data में अगर कुछ नंबर्स जो है अगर गलत हो गया है अपडेट करना।
स्किप ब्लैंक हम लास्ट टाइम पढ़े थे मुझे लग रहा है।
लास्ट में मैंने आपको डेमो बताया था उसको थोड़ा सा।
Okay okay.
जैसे यहाँ पे मैं थर्टी सिक्स डाला, नीचे आपको सेवेंटी फोर डाला, मुझे इसको अपडेट करना है, राइट।
हम्म हम्म
इसको कॉपी करके यहाँ पेस्ट करता हूँ तो दिक्कत हो जाएगा ना, ब्लैंक भी आ जाएगा। मुझे ब्लैंक नहीं चाहिए, तो पेस्ट स्पेस में हम यहाँ इसकी ब्लैंक पे क्लिक करते हैं।
हम्म हम्म
उससे क्या होता है कि ब्लैंक कॉपी से बाहर हो जाता है।
हम्म हम्म,
एक छोटा सा ये ट्रांसपोज, ट्रांसपोज आता है सर आपको,
हाँ
हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल भी करता है। तो इस
बिल्कुल बिल्कुल।
अब बात करते हैं पेस्ट एज ए लिंक। अब जैसे कि आप चाहते हैं कि एक data को दूसरे data से लिंक करना,
हम्म
एक data को दूसरे data से लिंक करना, एक जगह पे हम चेंज करें तो बाकी जगह पे अपने आप चेंज हो जाए। तो जनरली हम लोग क्या करते हैं, इक्वल प्रेस करते हैं, उसको सिलेक्ट करते हैं और एंटर करते हैं,
हम्म
और ड्रैग वगैरह करना चाहे तो इसको ऊपर नीचे आप ड्रैग कर सकते हैं। इसे पचास अगर अट्ठावन हो गया, जैसे एंटर, एंटर प्रेस होगा यहाँ, ठीक है,
हम्म। हाँ
तो पेस्ट हमने सेम सीट पे किया, आप डिफरेंट सीट डिफरेंट फाइल पे भी कर सकते हैं, सेम तरीका है।
जी।
लेकिन कभी कभी क्या होता है, दिक्कत होता है इक्वल करने में, क्योंकि हमें पूरा data नहीं चाहिए होता है, सीक्वेंस नहीं चाहिए होता है, कुछ अलग अलग चाहिए होता है। तो जो का जिसका लिंक करना है उसको आप सिलेक्ट कीजिए, जैसे मैं इसको लिंक करना है और नीचे वाले को लिंक करना है।
हम्म हम्म
मैं इसको सिलेक्ट किया, कॉपी किया, जिस लोकेशन में करना वहां पे जाइए, पेस्ट स्पेशल, यहाँ पे पेस्ट एज ए लिंक का दिखेगा, ठीक है, ये लिंक हो गया।
हम्म।
और जैसे मैं यहाँ पे कुछ टाइप करूंगा तो यहाँ भी चेंज हो जाएगा, ठीक है sir.
Okay.
Paste as a link का हम लोग यूज करते हैं,
हम्म।
Right sir.
अब पेस्ट एज ए लिंक के बाद दूसरा आता है पेस्ट एज ए पिक्चर, जो थोड़ा सा हम फॉर्मेट कर लेते हैं। अब पेस्ट से पिक्चर की जरूरत क्यों पड़ती है?
हम्म।
अब ये पूरा का पूरा data आपको दिख रहा है, इसको कॉपी करके मुझे एक छोटे से एरिया में शो करना है, इतना बड़ा एरिया।
हम्म।
आप बोलोगे क्या फर्क पड़ता है, हम इसको छोटा कर देते हैं। तो चलिए आपने इसके कॉलम को छोटा कर दिया, यहाँ से कर दिया ना सर,
हम्म।
रो भी छोटा कर दिया, बट प्रॉब्लम है कि नीचे तो बड़ा data हो सकता है ना,
हाँ, नीचे का भी चेंज।
कॉलम तो पूरा छोटा होगा ना।
बिल्कुल।
तो इस केस में मुझे कॉलम नहीं छोटा करना है, तो लेकिन मुझे दिखाना भी है।
हम्म।
खासकर डैशबोर्ड्स Programming का इस्तेमाल हम लोग करते हैं। हम क्या करते हैं, इसको पेस्ट जे कर लेते हैं और फिर इसको अपने हिसाब से छोटा कर लेते हैं,
हम्म। बिल्कुल।
जहां मर्जी रखना है वहां रख लीजिए।
ठीक है।
बट छोटी सी प्रॉब्लम है कि अपडेट नहीं, अट्ठावन के जगह पे पचासी हो गया तो यहाँ अपडेट नहीं हुआ, फिर से वापस कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा।
हम्म।
देखिए आप चाहते हैं कि नहीं फिर से कॉपी पेस्ट ना करूं मैं, क्या हुआ, तो हम इसको कॉपी करके पेस्ट या लिंक कर लेंगे।
हाँ। हम्म।
कॉपी किया, paste as a link, value ही नहीं, थर्टी सिक्स को सिक्सटी थ्री करता हूँ चेंज, यहाँ तक कि मैं अगर इसकी फॉर्मेटिंग भी चेंज करता हूँ, जो पेस्ट लिंक किया था ना, तो पेस्ट लिंक अगर आप करते हैं या नॉर्मल कॉपी पेस्ट करते हैं तो उसमें आपका फार्मूला लिंक नहीं, तो फार्मूला लिंक होता है, फॉर्मेट लिंक नहीं होता है सर,
हम्म। बिल्कुल। हाँ।
समझ गए?
बिल्कुल।
फॉर्मेटिंग चेंज करते हैं तो आपका यहाँ पे इफेक्ट नहीं होगा, पिक्चर लिंक में इफेक्ट होता है,
हम्म। हम्म। हम्म।
इसका भी यूज करते हैं। दूसरा क्या, पिक्चर लिंक का यूज हम लोग सिर्फ यही करते हैं, तो आप सीट टू सीट, एक ही सीट के ऊपर एक सीट से दूसरे सीट पे, एक फाइल से दूसरे फाइल पे कर सकते हैं।
हम्म।
दूसरा हम इसको एम एस वर्ड में भी कर सकते हैं, जैसे एम एस वर्ड हमारा है,
हम्म।
इसमें भी कर सकते हैं। यहाँ पेस्ट स्पेशल, एक मिनट मैंने कॉपी नहीं किया लग रहा है, यहाँ पे paste special, paste link, Microsoft Excel worksheet code डाल दीजिए। लिंक हो गया सर, यहाँ आ गया।
बिल्कुल।
डेट में आपके Excel सीट में जैसे ही अपडेट होगा, यहाँ भी अपडेट हो गया।
हम्म।
ऐसी एम एस वर्ड है आपके पास, सॉरी पावर पॉइंट है, पावर पॉइंट भी कर सकते हैं, आउटलुक है, आउटलुक के अंदर भी।
अच्छा, हम अगर इसको कॉपी करके ईमेल में डालते हैं, आउटलुक में जैसे डाल रहे हो आप, तो आउटलुक में भी चेंज हो जाएगा।
हाँ, जैसे ऐसा नहीं कि आपने इसको डाल के भेज दिया तो आपका यहाँ लिंक अपडेट होगा तो वहाँ भी अपडेट हो जाएगा, ऐसा नहीं है सर।
हम्म।
लेकिन इसका यूज होता है। क्या होता था कि मेरे पास जब पच्चीस तारीख से खत्म होती थी तो ईयर क्लोज, ये मंथ क्लोजिंग चलता था, तो हमें हर आधे घंटे पे, एक घंटे पे सेल्स अपडेट भेजनी पड़ती थी।
हम्म। हम्म।
पर्सन सेम होते थे, सब्जेक्ट लाइन सेम होता था, बस बीच में मेल बॉडी पे data जब पेश करते थे, समरी जो पेश करते थे वो डिफरेंट होता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेल कंपोज करते थे,
हाँ।
यहाँ पे जिसको भेजना है
हम्म।
वो डाल दिए, सब्जेक्ट डाल दिए, और यहाँ पे डालते हैं डियर सर, ये जो भी मैसेज है, और यहाँ पे हम पेस्ट करते थे इस तरह से। तो कॉपी किए,
हम्म।
यहाँ पे पेस्ट करते थे और यहाँ पे फिर रिगार्ड।
हम्म।
तो हर बार मुझे सब कुछ सेम होता था, बस इसी को चेंज करना होता था। दिख रहा है आपको? तो इसको हम क्या, हमने क्या किया कि इसको यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पे पेस्ट, यहाँ पे पेस्ट एज ए, यहाँ पे पेस्ट एज ए लिंक होता है, paste special, paste as a link. अब लिंक हो जाने से अब कुछ लोग कंफ्यूजन हो गए थे सर, लिंक हो जाने का मतलब ये नहीं है कि मैंने मेल कर दिया तो मेरा फाइल चेंज होगा तो वहां भी चेंज हो जाएगा। नहीं नहीं, आपके system के system में कोई कनेक्टिविटी थोड़ी है।
हम्म।
इसका फायदा क्या है? फायदा है कि हम इस फाइल को सेव एज ए टेम्पलेट कर लेते हैं।
किसी एक लोकेशन में सेल्स में यहाँ पे टेम्पलेट, आउटलुक टेम्पलेट दिखा ना सर,
हम्म।
आउटलुक टेम्पलेट सेलेक्ट कर लिया, then से Then से यस कर दिया।
हम्म।
अब जैसे कि इसको हटा, इसको इसको सेंड कर देता हूँ, मान लीजिए सेंड कर दिया। अब एक घंटे बाद मेरा data चेंज हुआ, एक घंटे बाद एक काम करता हूँ, data को पूरा ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है, data चेंज हुआ।
हम्म। हाँ।
इसमें मैं एक काम करता हूँ, कंडीशनल फॉर्मेटिंग भी लगा देता हूँ। अब क्या करूंगा, जब मुझे मेल भेजना है तो हम उस लोकेशन पे चले जाएंगे जिस लोकेशन पे मेरा ये है सेल्स अपडेट वाली फाइल है। मैं इसको डबल क्लिक करूंगा, यस कीजिए, सब कुछ रेडी है, जस्ट आपको किस पे क्लिक करना है, सेंड पे क्लिक करना है,
हम्म।
ठीक है। अब अगला बार जो है मेरा एक चीज और हुआ कि मैं इसकी कलर चेंज करता हूँ और इस बार कंडीशनल फॉर्मेटिंग में आइकन लगा देता हूँ, अप्लाई। वापस फोल्डर में जाता हूँ, सेल्स अपडेट, डबल क्लिक, या यस के पूछेगा, यस, है ना सर, कमाल की चीज।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसका यूज जो है आप अपने ऑफिशियल लाइफ में कर सकते हैं,
हम्म।
ठीक है।
ठीक है।
डाउट है ना इसमें सर?
नहीं नहीं ठीक है, कोई डाउट नहीं।
अब बात करते हैं पिक्चर की चेंजिंग के ऊपर, पिक्चर का जो चेंज है उसके ऊपर करते
हम्म।
हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लीजिए कि data हमारा चेंज होता है, मतलब कि अपडेट होता है, तो क्या होगा? जैसे सितंबर की जगह पे यहाँ अक्टूबर भी आ गया, तो ये अक्टूबर इसमें कैसे ऐड होगा? तो देखिए हर एक ऑब्जेक्ट जो है वो लिंक होता है, हर एक ऑब्जेक्ट लिंक होता है किसी न किसी फॉर्मूले से। ये जो लिंक है, देखिए ए वन से ए टेन दिख रहा है ना सर।
हम्म। हम्म।
अब इस टेन को मैं इलेवन करता हूँ, आ गया,
हम्म।
समझे?
हाँ।
तो डाउट इसमें?
नहीं ठीक है।
इसी का इस्तेमाल हम लोग पिक्चर लुकअप में ही करते हैं।
हम्म।
कैसे करेंगे पिक्चर लुकअप में? तो चलिए आपको एग्जांपल देते हैं।
पहले कुछ पिक्चर ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ हो जाता है रोल, यहाँ हो जाता है photo. One two three four, चार ही रखते हैं। हम फोटो लेने के लिए गूगल का इस्तेमाल कर लेते हैं।
हम्म।
कौन सा दिन है? अच्छा, winter two thousand twenty, great. अपना नाम ही सर्च कर लिया, बहुत सारे नाम आ रहे हैं यहाँ पे।
हम्म।
वन बाय वन चार चार पिक्चर उठा लेता हूँ, उठा करके सेल में फिट कर देता हूँ। ये पिक्चर किसी सेल की वैल्यू नहीं होता है, तो हम वैल्यू के तरफ लुकअप नहीं कर सकते, लेकिन हम पिक्चर लुकअप के जरिए उस सेल के पिक्चर को बता सेल उस सेल को एज ए पिक्चर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और सेल के ऊपर वैल्यू है तो पिक्चर की सेल के ऊपर आपका पिक्चर है तो उसका जो आएगा वैल्यू ना आके पूरा वो पिक्चर ही आएगा, ठीक है। बस हो गया, चार ही दिया।
हम्म।
अब जैसे मैंने यहाँ पे वन लिखा लिखा और फिर मैंने लगाया मैच का।
हम्म।
मैच फॉर्मूला किसी भी वैल्यू को किसी कॉलम के अंदर में मैच करता है, उसका रोल नंबर देता है, मैं उसका रोल नंबर देता है, ठीक है।
हम्म।
तो ये रोल नंबर दे दिया दो, तो हम यहाँ पे ये कर सकते हैं, मैं बना सकते हैं बी,
हेलो,
बी के साथ टू कर सकता हूँ।
आपका आवाज कट रही है।
हेलो, अभी ठीक आ रही है?
हाँ, अभी ठीक है।
ये समझ में आया आपको सर? हमने वन दिया, यहाँ पे मैच का फॉर्मूला लगाया तो इसने बता दिया कि वन रोल नंबर कौन से में है, दूसरे रो में है, लेकिन बी कॉलम के दूसरा नंबर हमने यहाँ पे किया तो ये बन गया बी टू।
नहीं, फिर से फॉर्मूला में जाइएगा जरा।
मैच का फॉर्मूला है सर, मैच का फॉर्मूला आपने बोला था आपको आता है,
नहीं नहीं, मैंने कभी बोला नहीं।
शुरुआत में बोले थे कि बी लुकअप वगैरह आता है, मैच वगैरह आता है।
नहीं नहीं नहीं, मैच नहीं, वी लुकअप थोड़ा बहुत यूज किया है, बट मैच है मैंने कभी यूज नहीं किया।
मैच भी बी लुकअप की तरह ही होता है, लेकिन उसमें lookup data show data देता है, ये रो नंबर कॉलम नंबर देता है।
ठीक है, मैं मुझे formula will go through. चलिए ये एक बार देख लेंगे। मैच मैच किया आपने, जी वन जी वन लिया, फिर कॉमा देके ए टू ए।
हमने मैच को बोला कि जी वन की वैल्यू को कॉलम ए बाई एम में एग्जैक्ट मैच करो, जीरो मतलब एग्जैक्ट होता है,
हाँ
ठीक है ना। तो मैच किया तो मैच रिजल्ट क्या दिया कि अगर वन जो है कॉलम ए में एग्जिस्ट करेगा तो बताएगा कौन से रो नंबर में एग्जिस्ट कर रहा है।
ओके, तो ए टू ए लिखा आपने खाली, ए टू ए का क्या मतलब हो गया?
ए टू ए ने ए से पूरा कॉलम रेफरेंस ले लिया है, इससे मतलब पूरा कॉलम होता है। आप ऐसे सकते हैं यहाँ पे इसको इस तरह से भी सिलेक्ट कर सकते हैं।
हम्म ओके।
ये आपका ए ए वन से ए फाइव,
हम्म हाँ अभी ठीक है, अभी समझ में आ रहा है।
हाँ तो मैं ए वन से ए फाइव में ले ना लेके पूरा कॉलम सिलेक्ट कर लिया है।
ओके ओके ओके, समझ गया।
कॉलम सिलेक्ट करने का फायदा क्या हुआ कि नीचे नंबर अगर ऐड होते हैं तो फॉर्मूले बार बार हमको इंक्रीज नहीं करना पड़ेगा।
ठीक है, तो आपने बोला इस ये बोला फॉर्मूला में कि जी वन में जो भी ऑब्जेक्ट है उसको मैच करो ये कॉलम में। अगर जीरो का क्या मतलब हो गया, अगर
एग्जैक्ट एग्जैक्ट मैच
एग्जैक्ट मैच हुआ तो करो और डिस्प्ले करो। अगर हम वहां पे वन लिखते तो वो क्या करता,
वो मिलता जुलता है, जैसे कि मैच करता है जैसे,
बारह बारह हो गया तो भी वो उसको कैच कर लेता है ना।
हाँ हम्म हाँ
ना मैं गलत बोल रहा हूँ, बताइए।
नहीं नहीं एग्जैक्ट, फिलहाल इसको एग्जैक्ट मैच समझिए ना, जब मैच फॉर्मूला पर आऊंगा तो उस समय इसका पूरा डिटेल बता दूंगा।
अच्छा चलो ठीक, कोई नहीं कोई नहीं,
नब्बे पंचानवे परसेंट यूज उसका यही होता है, वहाँ जीरो ही होता है,
ठीक है जी।
ठीक है ना। तो इसलिए रो नंबर दे दिया। फिर मैंने बी को ज्वाइन कर दिया, कॉन्केट के माध्यम से बी को ज्वाइन कर दिया,
क्या मतलब बी को ज्वाइन कर लिया?
बी और टू को आपस में मैच कर दिया। एच वन पे टू है ना, और बी के साथ को ज्वाइन कर दिया तो क्या बन गया टू, मतलब कि इसका एड्रेस।
हाँ ओके ओके।
इसको आप इसको आप कॉपी करके आप यहाँ पे अगर आ, क्या बोलते हैं पेस्ट एज ए पिक्चर करते हैं, ये बी टू ही है ना यहाँ पे,
हम्म।
क्या
हाँ, बी टू है।
इसमें डॉलर लगा हुआ है तो डॉलर लगना है तो जरूरी नहीं है, डॉलर हटा भी दीजिए तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। बी टू है।
हम्म।
अब इस बी टू को मुझे इस बी टू के साथ लिंक करना है कि भाई ये बी टू है, समझे?
हम्म।
ये जो मैनुअल हमने बी टू दे रखा है, मैनुअल बी टू ना हो, ये फॉर्मूला वाला बी टू हो। जब मैं यहाँ पे अगर मान लीजिए यहाँ पे थ्री करूंगा तो बी थ्री बी फोर हो जाएगा, अगर मैं बी थ्री किया फोर किया तो फाइव हो जाएगा, अगर टू किया तो थ्री हो जाएगा, मतलब कि रोल नंबर बढ़ते चला जाएगा।
हम्म।
मान लीजिए वन जीरो वन भी हो सकता है, वन जीरो टू भी हो सकता है, वन जीरो थ्री भी हो सकता है, वन जीरो फोर भी हो सकता है। तो यहाँ पे अगर मैं वन जीरो टू किया तो उसका रोल नंबर तो आएगा, तो बी थ्री बन गया ना।
हम्म।
क्या है कि ये बोलता है कि भाई यहाँ पे हम किसी भी तरह का फॉर्मूला एक्सेप्ट नहीं करेंगे।
ओके।
पिक्चर लिंक का, का प्रॉपर्टी सेट है कि भाई कोई भी फॉर्मूला लिंक नहीं करेंगे, आपको मुझे डायरेक्ट एड्रेस देना पड़ेगा या फिर डिफाइन नेम। डिफाइन नेम पता है सर आपको?
हम्म। नहीं नहीं।
अब देखिए इस एक एरिया मैंने सेलेक्ट कर रखा है, इस एरिया को भी क्या लोग कितना किस नाम से जान रहा है, सीट एट सी वन से लेके ई टू, लंबा एड्रेस है ना।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब डिफाइन यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके रखे, फॉर्म यहाँ पे फॉर्मूला बार के डिफाइन नेम में जाएं और इसका नाम कर देते हैं डी डी, कर दिए डी डी।
हाँ।
अब जो है अब जो है इसको डी डी के नाम से जाना जाता है। अब कहीं भी फॉर्मूला सम का ही फॉर्मूले में मैं डी डी कर दिया तो एरिया ले लेगा। एक निक नेम हो जाए, हम निक नेम ले लेते हैं मान लीजिए,
अच्छा। ठीक है।
ठीक है ना सर?
बिल्कुल।
आगे बढ़े।
बिल्कुल बराबर।
अब फिर भी और ये जो डिफाइन नेम कहता है कि आप मुझे कोई भी फॉर्मूला दे सकते हैं। एच वन क्या है हमारा, एच वन मैच का फॉर्मूला, तो मैं मैच के फॉर्मूले को कॉपी करता हूं और डायरेक्ट यहाँ एच वन के साथ एच वन की जगह पेस्ट कर देता हूँ, इकट्ठा कर देता हूँ
हम्म।
और फिर इस फॉर्मूले को लेता हूँ। बट प्रॉब्लम क्या है कि मैच भी कहता है कि मैं इस डिफाइन में भी कहता है कि मैं इस तरह के फॉर्मूले को डायरेक्ट नहीं लूंगा, क्योंकि बी थ्री जो आ रहा है, इसका, इसका नाम कर देता हूँ फोटो। बी थ्री जो आ रहा है वो बी थ्री एक टेक्स्ट है, यहाँ बी थ्री दिख रहा है ना आपको सर?
हम्म। हाँ जी।
तो मैच को कंबाइन करके मैंने बनाया है,
बिल्कुल।
टेक्स्ट है,
हम्म।
ए बी सी डी है, नाम है, इसको लोकेशन ही मान रहा है।
ठीक है।
तो क्या करें, जैसे आप ही बोले, मान लीजिए आप ही को बोले प्रताप, तो प्रताप साहब क्या सोचेंगे, Pratap is a person name. लेकिन अगर प्रताप लग गया तो क्या हो गया, this is not a person पूर, एक एरिया का नाम है।
हाँ बिल्कुल। हाँ।
हाँ
सेम उसी तरह से बी थ्री जो है टेक्स्ट है, क्योंकि ये सेल की वैल्यू आ रही है,
बिल्कुल।
रेफरेंस नहीं है, ये एड्रेस नहीं है।
हम्म
तो ये एड्रेस में कन्वर्ट करने के लिए जैसे पुट लगता है, ऐसे यहाँ पे इनडायरेक्ट लगाना होता है, इनडायरेक्ट। और फिर वो जो मैच का फॉर्मूला, वो जो फॉर्मूला है हमने यहाँ पे डाल दिया, कॉपी पेस्ट करके डाल दिया। और जो एरिया है ना इसको फ्रीज कर दीजिए डॉलर साइन लगा के।
हम्म।
दिया आपने सर?
ये थोड़ा सा समझ में नहीं आया।
क्या समझ में नहीं आया?
आप इसमें कैसे किया, फिर से वर्क करिए जरा।
मैंने डिफाइन नेम पे गया और यहाँ पे फॉर्मूला पेस्ट कर दिया।
हाँ, लेकिन आप फॉर्मूला पेस्ट क्यों किया आपने, वो बताइए। हमें क्या चाहिए था कि हमें
वो फॉर्मूला यहाँ दिख रहा है ना, ये ऊपर फॉर्मूला दिख रहा है, इसी फॉर्मूले को पेस्ट किया। बट हमने क्या किया, जो डॉलर साइन लगा दिया, ये दिख रहा है ना, डॉलर साइन लगा दिया।
हाँ। हम्म।
ये डॉलर साइन लगाने से फायदा क्या है, जैसे मैंने ओके किया ना, इसके आगे सीट नेम लगा दिया ऑटोमेटिक। मैं तो मैंने एक को मैंने यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ।
ओके।
मैंने इसको क्या किया, क्योंकि डायरेक्ट तो डायरेक्ट उस फॉर्मूले के इस तरह, जैसे इस तरह से डाला है ना, ऐसे नहीं डाल सकता मैं, ठीक है ना।
हम्म।
तो यहाँ पे हमने कर दिया इनडायरेक्ट।
इनडायरेक्ट का क्या काम है?
क्या
इनडायरेक्ट का यूज क्या है?
मैंने बताया ना कि बी थ्री है एक, इसको Excel अभी टेक्स्ट मान रहा है, ए बी सी डी मान रहा है, नाम मान रहा है। जैसे प्रताप और प्रतापपुर कैसे होता है,
ठीक है, समझ गया, वो तो समझ गया हाँ।
हाँ, तो ए ये मान रहा है। इनडायरेक्ट क्या करता है, किसी को कन्वर्ट करता है एरिया रेंज में।
अच्छा, एरिया रेंज में कन्वर्ट करता है वो।
जी हाँ जी हाँ। उसका प्रॉपर्टी टेक्स्ट, उसका बी टू बी थ्री का प्रॉपर्टी टेक्स्ट से रेफरेंस में कन्वर्ट कर देगा,
लेकिन आप ओके।
ठीक है ना।
ओके।
मैं आपको तुमसे दोबारा समझाता हूँ क्या होगा, दोबारा समझा समझिए क्या है। जैसे कि आपने यहाँ रखा हुआ ए, आपने यहाँ पे लिखा इक्वल ए वन, क्या ना सर, ए वन को ले लिया, इसने ए वन को रेफरेंस मान लिया, ए वन का एड्रेस ले लिया, एंटर मारते ए वन की वैल्यू ना सर।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
लेकिन यहीं पे मान लीजिए आपने ए वन यहाँ पे लिख दिया, आप चाहते हैं कि कुछ ऐसा करें कि इस ए वन को इस ए वन मान के रोल नंबर दे दे,
हम्म
इसको जो है इनडायरेक्ट के अंदर में इस ए वन को कर लीजिए, समझे?
हम्म।
समझ आया सर?
बिल्कुल।
तो सेम चीज यहाँ हुआ कि हमने इस इस फॉर्मूले जिसका रिजल्ट बी थ्री आ रहा है,
हम्म।
मोबाइल दे हमको, मोबाइल दे।
हाँ सॉरी, तो इसको सेलेक्ट किया हमने और ऊपर डिफाइन नेम में गया ना, यहाँ पे नाम दिया और यहाँ पे उसको इनडायरेक्ट के अंदर में पेस्ट कर दिया, जैसे कि हमने यहाँ इसको किया हुआ है। ठीक है, और पेस्ट करने के बाद मैंने डॉलर साइन लगा दिया। क्लियर है?
हम्म
इससे क्या हुआ कि अब जो है यहाँ हम यहाँ जो बी टू मैनुअल दिए हुए थे उसको हम यहाँ पे फोटो लिख देते हैं, क्योंकि फोटो का नाम दिए हुए थे ना हम डिफाइन नेम में, तो ये लिंक हो गया।
हाँ जी,
अब देखिए मैं यहाँ पे पिक्चर लुकअप की तरह काम करेगा, वी लुकअप जैसे काम करता है उस तरह से। ठीक
हाँ
है, क्लियर है?
बिल्कुल
समझ में आ गया सर आपको?
बिल्कुल बिल्कुल।
बात क्या है सर, जब तक इसकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक कोई फायदा नहीं है। ये सीट इस फाइल मैं आपको भेज रहा हूँ मेल पे।
हाँ लेकिन इसका, हाँ ठीक है, इसका यूज मुझे बताइए जरा।
तो इसका यूज मैंने लास्ट टाइम में डिस्कस किया था ना, जैसे कि मान लीजिए किसी स्कूल का आप ये बना रहे हैं,
हाँ
स्कूल का अगर डेटाबेस बना रहे हैं, वी लुकअप से तो पूरा data आ जाएगा ना, बट स्टूडेंट का फोटो, क्लाइंट का फोटो, प्रोडक्ट का फोटो।
अच्छा, एक बात सुजीत जी, एक बात है, वी लुकअप मुझे बहुत ही बेसिक की नॉलेज नॉलेज है, और वो भी मॉकअप किया था, तो वी लुकअप हम पूरा करेंगे from the beginning to scratch to end.
हाँ मैं ये ये जो पिक्चर लुक के बताया इसको भी मैं दोबारा करूंगा, बट ये इसमें
हाँ मतलब आप ये अंडरस्टैंडिंग में मत लीजिए कि मैं मुझे वी लुकअप पता है।
सर क्या है ना कि इसमें जो चीजें, ये जो चीजें है ना सर, ये इसका एक परसेंट एक या दो परसेंट मैंने बताया है, इसमें और भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि हम आपको आगे जो फॉर्मूला सेक्शन चलेगा वहां बताऊंगा।
हम्म
ये चीज बताने का पर्पस क्या हो कि आपको जो है ये करना, इसके प्रति जागरूक करना कि ये जो पेस्ट है, पिक्चर्स है, ये सिंपल टॉपिक नहीं है, इसको कीजिए।
हम्म ओके।
समझ गए ना?
ओके।
इसको इग्नोर मत कीजिए, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक छोटा सा एग्जांपल मैंने यहाँ बता दिया। अब जैसे मान लीजिए ना कि आपने एक डैशबोर्ड बनाया प्रोडक्ट वाइज, राइट, वहां पे प्रोडक्ट कोड डालते ही आपका पूरा प्रोडक्ट का सेल आ जाता है।
हम्म। हम्म।
और कितना अच्छा हो कि प्रोडक्ट का फोटो भी आ जाए,
हम्म।
क्या
बिल्कुल।
ऐसी सेल्स आपने सेल्स मैनेजर वाइज आपने एक किया हुआ है, एक रिपोर्ट बनाई हुई है जहां पे सेल्स के मैनेजर को सिलेक्ट कीजिए और सेल्स के सारे मैनेजर की रिपोर्ट आ जाता है। साइड में फोटो भी आ जाए तो और बेटर लगेगा ना।
बहुत बढ़िया।
हाँ, तो वो सब चीजें इसी से होगा ना सर।
बिल्कुल।
ये बहुत स्कोपिक चीज है, तो ये आगे हम इस पे और डैशबोर्ड डिस्कस करेंगे, लेकिन ये उस समय मैं बोलूंगा पेज से पिक्चर लिंक, आप बोलेंगे सर पहला दिन बताया था भूल गया, इसलिए एक टॉपिक बताना पड़ा, ये आगे का टॉपिक था, इसमें ऐड करना पड़ा ताकि आप उसको भूले ना, इस प्रैक्टिस करें सीरियसली इसको,
ठीक है। ओके।
समझे?
ओके जी, कर लेंगे प्रैक्टिस।
हाँ, तो इसलिए इसकी ये फाइल भी आपको इसलिए मैं भेज रहा हूँ आपको।
ओके।
आईडी क्या है आपकी?
हाँ आ गया। नहीं नहीं, जे टी यू। हाँ, पहला वाला, तो ऊपर वाला।
ये है ना,
हाँ,
ठीक है,
आप एक काम करिए, वो उसमें excel बोल के लिख दीजिए। excel बोल के मैंने आपका सब सेव कर रहा हूँ ना मेरे ईमेल में, तो आप सब्जेक्ट में excel डाल दीजिएगा, फाइल excel कर दीजिए, excel लर्निंग या ऐसा कुछ कर दीजिए, ट्रेनिंग कुछ।
मेरा आ जाएगा, मेरा नाम आ जाएगा लिखा हुआ Sujeet Kumar advance Excel training centre लिखा हुआ आ जाएगा।
कोई नहीं, ठीक है।
यहाँ पे नाम होम लोन दिखा हुआ दिख रहा है ना, इसी पे advanced Excel training centre लिखा हुआ आ जाएगा,
हाँ जी।
ठीक है।
ओके।
तो प्रैक्टिस कीजिए, कल हम बात करेंगे इस कल से आपकी स्टार्ट होगी फॉर्मेटिंग की क्लासेस, data फॉर्मेटिंग।
ओके।
एक या दो दिन आपकी फॉर्मेटिंग होगी, उसके बाद फिर प्रोटेक्शन होगा, then आपका data handling होगा, होम मेनू खत्म, then pivot,
हम्म।
ठीक है।
ठीक है, तो आज का क्लास हो गया।
हाँ, इसको प्रैक्टिस कीजिए ना सर।
अच्छा।
ओके।